Film director RajkumarSantoshi काफ़ी लंबे समय बाद डायरेक्शन के फील्ड में कमबैक कर रहे हैं। उनकी ये फिल्म 26 जनवरी यानी republicday को सिनेमाज में रिलीज होने वाली है और इस फिल्म का जो क्लैश होगा वो होगा शाहरुख खान की मोस्ट अवेटेड फिल्म पठान से, जिसका मुझे भी बहुत बेसब्री से इंतजार है। teaser की शुरुआत होती है एक वॉइस ओवर से, जिसमें बताया जा रहा है कि Gandhi ने Godse के ऊपर कई आरोप लगाए हैं, Gandhi की हत्या कर दी गई है और Godse को अपनी बात सामने रखने का मौका नहीं दिया गया है। एक मिनट बत्तीस सेकंड के इस teaser में देखा जा सकता है कि Gandhi और Godse के बीच बहस चल रही है और किसके थॉट बेस्ट है इसके ऊपर पूरा मुद्दा है। और Godse Gandhi जी द्वारा किए गए आमरण अनशन को मेंटल टॉर्चर बता रहे हैं।
आमरण अनशन जिसका बार बार इस्तेमाल करके आप लोगों से अपनी बात मनवाते हैं, यह भी एक प्रकार की हिंसा है, मानसिक हिंसा।
अब अगर सोर्सेज की माने तो ये फिल्म की पूरी की पूरी स्टोरी एक इमेजिनेटिव स्टोरी के ऊपर बेस्ड बताई जा रही है। Gandhi जी के ऊपर जब Godse ने अटैक किया था तो Gandhi जी बच गए हैं। अब Gandhi जी Godse से जेल में मिलने जाते हैं और वहां पर उनके बीच जो बहस हुई है वो इस teaser में हमने देखी है।
आमने सामने है Gandhi और Godse, और उनके बीच होता है विचारों का युद्ध।
तो ये पूरी देखने वाली बात होगी कि ये फिल्म कैसे होने वाली है। अभी तो सिर्फ इसका teaser आया है, ट्रेलर जैसे ही आता है उसका भी हम रिव्यू देंगे और फिल्म का तो देंगे ही देंगे। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.